जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel goal Indian army में। दोस्तों, Territorial Army Bharti 2021, जिसे आप TA bharti भी बोलते हैं। दोस्तों, TA bharti 2021 का Notification जारी हो चुका है और अब इसके फॉर्म भरने स्टार्ट हो चुके हैं। दोस्तों, अगर आप भी TA bharti का इंतज़ार कर रहे हैं तो ये आपके लिए सबसे बड़ा मौका होने वाला है। अगर आप इस भर्ती के फॉर्म को अप्लाई कर देते हैं तो यह आपके लिए सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी साबित हो सकती है। दोस्तों, आज हम आपके लिए इसी के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं कि इसमें क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मांगा गया है और इसमें कौन-कौन कैंडिडेट्स इसके फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, बने रहिए इस वीडियो में लास्ट तक, और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, हमारे सामने TA bharti का Notification दिया हुआ है। दोस्तों, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, आप वहां से इसकी Website पर भी आ सकते हैं और आप इसके ऑफिशियल Notification को भी वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आगे देखते हैं। इसमें जैसे कि आप देख सकते हैं, recruitment organisation territorial army TA, यानी कि TA की तरफ से ऑल इंडिया वैकेंसी निकाल दी गई है। और इसमें जो आपकी नंबर ऑफ पोस्ट वैकेंसी रहने वाली हैं वो आपकी 1499 पोस्ट अप्रोक्स रहेंगी, यानी कि 1500 के लगभग आपकी पोस्ट इसमें रहने वाली हैं। दोस्तों, ये जो आपकी भर्ती है ये जोन वाइज रहेगी, जिसमें zone first, zone second, TA zone third और जोन फोर्थ के लिए वैकेंसी निकाली गई है, यानी कि ये चार जोन के लिए वैकेंसी निकाली गई है। दोस्तों, आपके जोन के हिसाब से आप जिस भी जोन में आते हैं आप इसके फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, इसके बाद अगर इसमें पोस्ट के नेम की बात करें तो इसमें आपके लिए पांच पोस्ट के लिए ये वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें सबसे पहली पोस्ट है सोल्जर जीडी की, दूसरे नंबर पर है सोल्जर क्लर्क की, इसके बाद नर्सिंग असिस्टेंट की, चौथे नंबर पर ट्रेड्समैन की, और ट्रेड्समैन की दो पोस्ट हैं, एक टेंथ पास और दूसरी एट्थ पास। तो इन पांच पोस्ट के लिए ये वैकेंसी निकाली गई है। दोस्तों, इसमें जो आपका अप्लाई मोड रहने वाला है वो आपका डायरेक्ट भर्ती का रहेगा, यानी कि इसमें आपको डायरेक्ट भर्ती स्थल पर जाना होगा और अपना फिजिकल देना होगा। दोस्तों, अगर इसमें बात करें कि इसमें कौन-कौन कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं तो इसमें ऑल इंडिया के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें जो आपका एग्ज़ाम सेंटर यानी कि फिजिकल सेंटर होगा वो आपका जोन वाइज रहेगा, तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। इसमें अगर इसकी सैलरी पैकेज की बात करें तो आपका जो इसमें सैलरी है इसमें पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये से लेकर उनहत्तर हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ तक रहने वाली है। अगर इसकी एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो इसमें आपको कोई भी फ़ीस नहीं लगेगी, क्योंकि ये डायरेक्ट भर्ती है तो डायरेक्ट भर्ती में आपसे कोई भी फीस नहीं ली जाएगी। इसके बाद अगर इसमें एज लिमिट की बात करें तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते ही हैं कि जो TA की भर्ती होती है उसमें 18 से 42 एज होनी चाहिए। अगर आपकी एज 18 से 42 साल के बीच में है तो आप इसके फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और ये जो आपकी एज काउंट की जाएगी ये आपकी 1 अक्टूबर 2021 से काउंट की जाएगी।
दोस्तों, अगर इसके बाद इसकी फ़िज़िकल डिटेल की बात करें तो इसमें आपकी जो हाइट है वो 160 सेंटीमीटर होनी चाहिए। अगर आपकी हाइट 160 सेंटीमीटर है तो आप इसके फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अगर चेस्ट की बात करें तो चेस्ट इसमें आपकी सतहत्तर प्लस पाँच सेंटीमीटर होनी चाहिए, यानी कि आपके सतहत्तर सेंटीमीटर चेस्ट होनी चाहिए और पाँच सेंटीमीटर का उसमें फुलाव आना चाहिए। इसके बाद अगर वेट की बात करें तो आपका जो वेट है वो आपकी हाइट के अकॉर्डिंग ही होना चाहिए, लेकिन आपका वेट 50 किलोग्राम से कम भी नहीं होना चाहिए। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अगर इसमें रनिंग टेस्ट की बात करें तो ये तो आपको पता ही होगा कि आपके इसमें 1600 मीटर की रनिंग करवाई जाती है, जिसमें जो आपका टाइमिंग है वो पाँच तीस का रहता है। अगर आप इससे पहले रनिंग कंप्लीट कर लेते हैं तो आपका फिजिकल क्वालिफाई हो जाता है। इसके बाद आपसे इसमें दस पुलअप्स भी लगवाए जाते हैं। तो यहाँ तक आपका फिजिकल कंप्लीट हो जाता है। फिजिकल के बाद आपका मेडिकल टेस्ट होगा, मेडिकल के बाद आपका एग्जामिनेशन होगा, एग्जामिनेशन के बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराया जाएगा। अगर आप इन चारों प्रोसेस को क्वालिफाई कर लेते हैं तो आपका फाइनली सिलेक्शन हो जाएगा। तो दोस्तों, ये थी इस भर्ती की डिटेल्स। आप इसके बारे में और अधिक जान सकते हैं, इसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से इसके बारे में और अधिक जानकारी देख सकते हैं। अगर इसके एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो सोल्जर जीडी के लिए आपको टेंथ पास होना कंपलसरी है और सोल्जर क्लर्क के लिए ट्वेल्थ पास कंपलसरी है। और जो इसमें ट्रेड्समैन की पोस्ट है उसके लिए अगर आप एट्थ पास हैं या फिर टेंथ पास हैं तो भी आप इसके फॉर्म का अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, अगर इसमें भर्ती डेट की बात करें तो ये जो इसमें चार जोन दिए गए हैं, इनमें से दो जोन की डेट आपकी आ चुकी है। इसमें जो जोन थ्री है उसके जो फिजिकल है वो पाँच नवंबर से स्टार्ट किया जाएगा, जिसके अंदर दार्जिलिंग, अंडमान और निकोबार ये तीन जनपद आते हैं। अगर आप इन तीन जनपद से बिलोंग करते हैं तो आप इस भर्ती में जा सकते हैं। और जैसा कि आपको पता है कि ये डायरेक्ट भर्ती होने वाली है, तो इसमें आपको सीधे जाते ही फिजिकल लिया जाएगा। इसके बाद इसमें जोन फोर्थ है, जिसकी भर्ती 16 से 23 नवंबर में की जाएगी और इसमें बेलगाम, देवलाली और सिकंदराबाद के जनपद आते हैं। तो अगर आप इन जनपद से बिलोंग करते हैं तो आप इस भर्ती के लिए जा सकते हैं। दोस्तों, अगर आप देखना चाहते हैं कि आपका जोन कौन सा है तो इसके डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, यहाँ से आप देख सकते हैं। दोस्तों, इसका फुल Notification मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, आप यहाँ से इसके Notification को डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपका इस भर्ती के बारे में और कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए, हम आपको उसके भी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करा देंगे। तो चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।